हमारे आज सुबह के मनन के लिए मैं आपको इब्रानियों की पत्री उसके ग्यारहवें अध्याय की पहली आयत के अंदर लेकर जाना चाहता हूं। चिर परिचित आयत है, लेकिन मेरी प्रार्थना है पवित्र आत्मा मुझे और आपको आज नए प्रकाशन से भरपूर करे। और वहां पर आपने कई बार सुना, लेकिन ऐसा सुनिए मानो पहली बार आप सुन रहे हैं। इब्रानियों की पत्री ग्यारहवां अध्याय उसकी पहली आयत, अब विश्वास आशा की हुई वस्तुओं का निश्चय और अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण है। मेरे साथ बोलिए, अब विश्वास आशा की हुई वस्तुओं का निश्चय और अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण है। मैं आपको प्रभु के वचन से आज सुबह याद दिलाने के लिए यहां पर आया हूं। कल का विश्वास आज काम नहीं आ सकता, किसी पिछले महीने का, पिछली मीटिंग का विश्वास आज काम नहीं आ सकता, क्योंकि अब विश्वास, पहली बात, अब विश्वास, आज का विश्वास, वर्तमान का विश्वास नई चुनौतियों के लिए, नए समयों के लिए, नई अवस्थाओं के लिए परमेश्वर ने मुझे और आपको खड़ा रखा है, निर्बल होने के लिए नहीं, आने वाले दिनों के अंदर फेस करने के लिए इन दिनों में प्रभु ने मुझे और आपको तैयार करके रखा है। पहली बात, आज का विश्वास। और मैं आत्मा में आपके लिए आज प्रार्थना कर रहा हूं, आप भी मेरे साथ मिलकर प्रार्थना करिए कि इन दिनों के लिए प्रभु विश्वास हमें देगा, विश्वास हमें देगा। विश्वास क्या है? साफ साफ वहां पर लिखा है, अनदेखी वस्तुओं का, आशा की हुई वस्तुओं का निश्चय और अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण है। विश्वास न केवल पुरानी बातों पर है, न केवल पुराने इतिहास पर है, लेकिन विश्वास मुझे और आपको आज मैं याद दिलाना चाहता हूं, विश्वास आज आपके और मेरे जीवन में फ्रेश तरीके से प्रभु डालना चाहता है। आपके जीवन की परिस्थितियां कैसी भी हो, आप कहां भी हो, जैसे भी हो, now faith is, now faith is. बार बार आज मैं यह कहूंगा, आपके आने वाले दिनों के लिए आज आपको प्रभु तैयार करेगा। आपको भय खाने की जरूरत नहीं है, आपको निराश होने की जरूरत नहीं है, कंफ्यूजन में रहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब विश्वास आशा की हुई वस्तुओं का निश्चय है। तो ये विश्वास उत्पन्न कैसे होता है, विश्वास को कैसे बनाए रख सकते हैं, और आखिर इन दिनों के अंदर विश्वास के द्वारा हम हमारे दैनिक जीवन पर जय कैसे प्राप्त कर सकते हैं। यहोशू की पुस्तक से उस बात को आज हम सीखने जा रहे हैं। और आप पहली बात इसके अंदर मैं आपको सिखाना चाहता हूं, विश्वास परमेश्वर के वचन के आने से विश्वास उत्पन्न होता है। Faith comes through the word of God.
यहोशू से आप मिली, यहोशू की पुस्तक में आइए, पहले अध्याय की दूसरी आयत से लगाकर नौ आयत तक परमेश्वर यहोशू से बात कर रहा है। God is talking to Joshua, और जोशुआ से बात करते करते परमेश्वर कह रहा है दूसरी आयत में, इसलिए अब मेरा दास मूसा मर गया है, इसलिए अब तुझे खड़ा होना पड़ेगा। मैं आपके लिए पढ़ता हूं, मेरा दास मूसा मर गया है, इसलिए अब तू उठ, कमर बांध और इस सारी प्रजा समेत यरदन पार होकर उस देश को जा जिसे मैं उनको अर्थात इस्राएलियों को देता हूं। नवी आयत तक परमेश्वर यहोशू से डील करता है। God deals with Joshua and encourages him and gives him a word. एक वचन देता है। आज सुबह आपके परिवार के लिए, आपकी अवस्था के लिए, आपकी चुनौतियों के लिए, आपके आने वाले भविष्य के लिए परमेश्वर आज एक वचन देगा। विश्वास करने वाले हाथ उठा के प्रभु को बोलिए, यह वचन मेरे लिए है और मैं उसे सुनूंगा, प्राप्त करूंगा और उसके अनुसार जीवन बिताऊंगा। God releases a word, and when that word comes to us, we have faith born in our hearts. विश्वास कसरत करने से नहीं, विश्वास अन्य किसी चीज के नहीं, लेकिन प्रभु के वचन के द्वारा ही। सिंपल, प्रभु के वचन के द्वारा ही आपके अंदर विश्वास उत्पन्न होगा। तो इसका मतलब जितना प्रभु के वचन को आप पढ़ोगे, जितना प्रभु के वचन को आप एंजॉय करोगे, जितना प्रभु के वचन का आप सेवन करोगे, जितना प्रभु के वचन से आप प्यार करोगे, उतना आपका विश्वास बढ़ता जाएगा। और जितना विश्वास बढ़ता जाएगा, असंभव आपके लिए आसानी से संभव होता चला जाएगा। परिस्थितियां आने के बाद प्रार्थना करवाना या उपवास करना एक बात है, लेकिन परिस्थितियां उत्पन्न होने से पहले, हालात उत्पन्न होने से पहले, गंभीर अवस्थाएं, इमरजेंसीज उत्पन्न होने से पहले प्रभु की आत्मा मुझे और आपको आमंत्रित कर रहा है कि हम हमारे विश्वास को ऐसा मजबूत करें, हमारे विश्वास को ऐसा वचन पर कायम करें कि हमें आने वाले दिनों के लिए सामना करने का प्रभु हमें सौभाग्य प्रदान कर सकेगा। विश्वास अब कितना भी हम आपको सिखाएं इस मंच से, लेकिन विश्वास आपको करना पड़ेगा। रोटी आपको खानी पड़ेगी। मैं आपके लिए रोटी खाऊं, आपका पेट कभी नहीं भरेगा, लेकिन आपको आत्मिक आहार स्वयं के लिए आपको लेना पड़ेगा। और जितना आप सेवन करते जाएंगे, साधारण भाषा में बोल रहा हूं, उतनी आपकी डाइट बढ़ती जाएगी। जितनी आपकी डाइट बढ़ती जाएगी, उतना वचन से आपको प्रेम होता जाएगा, और वचन के आने से आपके अंदर विश्वास बढ़ता चला जाएगा। प्रभु यीशु मसीह की सेवकाई के अंदर उसने अलग-अलग शब्दों का प्रयोग किया। हम्म, एक बार नासरत में वो गया और वहां पर चमत्कार नहीं हो सका, और उसने इस प्रकार बोला, यहां पर विश्वासी हैं लेकिन अविश्वासी हैं।
बहुत सुंदर कैटेगरी है। टी शर्ट विश्वासियों का पहन रखा है, लेकिन काम विश्वासी के नहीं है। वे अपने आप को विश्वासी कहते हैं, वे अपने आप को पॉल मसीह कहते हैं, लेकिन उनके काम मसीह के आधार पर नहीं है। उनका हर काम या तो धन पर, या मनुष्य के भरोसे पर, या उनकी बचत पर, या आने वाले दिनों की योजनाओं पर आधारित है। लेकिन विश्वास करने वाले इन सब चीजों के बावजूद हो या न हो, विश्वास करने वाले अपने उद्धारकर्ता की ओर देखकर कहते हैं, मेरा बुलाने वाला सच्चा है, मेरे हाथ में हो या न हो, मुझे आगे दिखाई दे या ना दे, I am believing and I am stepping out in faith. मैं विश्वास कर रहा हूँ और मैं विश्वास से आगे बढ़ रहा हूँ, मैं विश्वास से आगे बढ़ रहा हूँ। आज सुबह आपको मैं आमंत्रित करने जा रहा हूँ कुछ समय के बाद, और मेरे दिल के अंदर इच्छा आज यही है, इन बातों को जल्दी बोलकर आपके साथ कुछ मिनट आपके साथ मिलकर प्रार्थना कर सकूँ और उन असंभव परिस्थितियों को पिघलते हुए मैं आपके साथ देख सकूँ, ताकि आप प्रभु की महिमा यहाँ पर आने वाले दिनों में जगह-जगह पर आप लोग कर सकेंगे। तो पहली बात, विश्वास कल का विश्वास नहीं, विश्वास बीते हुए दिनों का नहीं, विश्वास बीती हुई कहानियों का नहीं, विश्वास आज हमें चाहिए। मेरे साथ बोलिए, मुझे विश्वास आज चाहिए। जोर से बोलिए, एक बार और जोर से बोलिए, मुझे विश्वास आज चाहिए। मसीही जीवन के अंदर आपको यह ध्यान देना है कि विश्वास जो है दूसरों पर ही नहीं, लेकिन आज के विश्वास के आधार पर प्रभु आपको कहता है यह विश्वास मेरे वचन के आने से तेरे अंदर उत्पन्न होगा। He sends his word, अपने वचन को भेजकर मेरे अंदर विश्वास उत्पन्न करता है। आज आप इतनी बार विश्वास शब्द को सुनेंगे ना, आप परेशान नहीं होना, क्योंकि आज का संदेश ही बार बार आपको जगाने के लिए है। विश्वास, विश्वास, विश्वास। मैं प्रभु यीशु मसीह की बात आपसे कह रहा था, एक जगह गए, कुछ नहीं हुआ तो उन्होंने बोला यहां पर अविश्वासी हैं। मत्ती रचित सुसमाचार छठे अध्याय के अंदर जो लोग अपने रोजी रोटी के लिए, रोटी कपड़ा मकान के लिए प्रार्थना कर रहे थे, उनको देखकर यीशु ने बोला अल्प विश्वासी। अल्प विश्वासी मतलब जो केवल स्वयं की आवश्यकताओं के लिए घबराते हुए या, या बीते हुई, बीती हुई गवाहियों को भूलकर केवल प्रभु से ये बोलते हैं, प्रभु मुझे संभालना, मुझे आज की रोटी देना या मेरा काम करवाना। प्रभु उनको देखकर कहता है अल्प विश्वासियों। अल्प विश्वासी मतलब केवल आपको अपने स्वयं की चिंता है, दूसरों के साथ क्या हो रहा है आपको कोई मतलब नहीं है। आप बोल रहे हैं भैया मेरा काम हो जाना चाहिए, मेरा नंबर लग जाना चाहिए, बाकियों का लगे ना लगे। ये अल्प विश्वासी की कैटेगरी। एक तो हो गया अविश्वासी, एक हो गया अल्प विश्वासी। लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने एक स्त्री को और एक पुरुष को एक बार कहा, इनके जैसा विश्वास मैंने कहीं नहीं देखा है।
मैं उनके लिए कहता हूँ बड़ा विश्वास रखने वाले लोग, बड़ा विश्वास रखने वाले लोग। आप और मैं विश्वासी हैं, लेकिन सवाल यह है आज सुबह, मेरा और आपका विश्वास है क्या? और अगर है तो किस तरह का है? कहीं हम विश्वासी होकर भी अविश्वासी के समान जी तो नहीं रहे? हमारे जीवन को देखकर, हाव भाव को देखकर, बोली को देखकर, हाय हाय को देखकर, जमाना आपको देखकर तो कह नहीं रहा कि आप अविश्वासी हैं कि विश्वासी। नंबर दो, अल्प विश्वासी, बस मेरा काम हो जाए, ये किश्त निकल जाए, ये काम हो जाए, ये इसी के लिए अगर हम तत्पर हैं तो प्रभु हमको देखकर कह रहा है हम अल्प विश्वासी हैं। लेकिन आज एक आमंत्रण प्रभु मुझे और आपको दे रहा है, और वह आमंत्रण है छोटी बातों के लिए ही नहीं, मेरे राज्य के लिए और मेरे सुसमाचार के लिए और मेरी महिमा के लिए। जो भूखे और प्यासे हैं उनके विश्वास का मैं आदर कर कर उनके द्वारा असंभव को मैं संभव आने वाले दिनों के अंदर करवाने जा रहा हूं। ऐसे विश्वास के लिए आज मैं आपके साथ प्रार्थना करना जा रहा हूं। तीसरी बात, ये जो विश्वास है आपको आपके शंकाओं पर और आपके भय पर जय पाने की मदद करता है। This faith enables you to conquer and to overcome the doubts and fears that come in your life. विश्वास की यात्रा में आप सुन लीजिए, जब आप प्रभु यीशु के पीछे चलते हैं तो स्वाभाविक है, बिल्कुल स्वाभाविक है कि अपोजिंग सिचुएशंस आपके लाइफ में आए, ऐसी अवस्थाएँ आए जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं था। आपने कभी ऐसे सुना होगा, लोग बोलते हैं मैंने प्रार्थना करना शुरू किया और मुश्किलें बढ़ गई। बिल्कुल सही है, अगर मुश्किलें बढ़ गई हैं तो आपकी प्रार्थना सही जा रही है, ऐसे मैं कहना चाहता हूं। क्यों? क्योंकि आप शत्रु के पंजों से निकलकर प्रभु के हाथ में आप आ रहे हैं और वो फड़फड़ा रहा है, आपको वो छोड़ना नहीं चाहता। लेकिन विश्वास करने वालों के लिए मैं धन्यवाद देता हूं। आज सुबह आपको प्रभु ऐसा अनुग्रह दे कि आपके अंदर से भय दूर हो जाने पाए, आपके अंदर से शंका दूर हो जाने पाए, और आपके अंदर एक गर्व आने पाए, आपके अंदर एक भरोसा आने पाए, आपके मुंह में गवाही आने पाए कि मेरा प्रभु मेरे लिए कार्य कर कर ही रहेगा। I will see, मैं देखूंगा, मैं अनुभव करूंगा, मेरी आंखों से मैं देखूंगा। ऐसी गवाही आपके आंखों में और आपकी जुबान पर आने के लिए इन दिनों में आज के दिन प्रभु आपको आमंत्रित कर रहा है। भजन संहिता छियालीस के अंदर लिखा है, कुछ आयतें मैं आपके लिए पढ़ता हूं। भजन छियालीस के अंदर लिखा है, मैं घबराऊंगा नहीं। हम्म? आपकी बाइबल को खोलिए। परमेश्वर हमारा शरण स्थान, Psalm 46 1 and 2। परमेश्वर हमारा शरण स्थान और बल है, संकट में अति सहज से मिलने वाला सहायक। इस कारण हमको कोई भय नहीं, चाहे पृथ्वी उलट जाए और पहाड़ समुद्र के बीच में डाल दिए जाएं। विश्वास करने वाले फिर से सुन लीजिए, विश्वास करने वाले लोगों के जीवन के अंदर ऐसी परिस्थितियाँ आएगी जो असंभव हैं, जो मुश्किल हैं, जो चुनौती से भरी हैं। पुराने नियम में मिल लीजिए, दानियल से उसको शेरों की मांद में डाल दिया, उसके मित्रों से मिलिए आग में उसको डाल दिया, नए नियम में यूहन्ना से मिलिए पतमुस टापू में उसको डाल दिया। लेकिन जब जब प्रभु के लोग विश्वास के खातिर, विश्वास के कारण, विश्वास के जरिए खड़े रहे, उन्होंने प्रभु की महिमा को अपने जीवन के अंदर देखा है। इसलिए आज सुबह आपको आमंत्रित कर रहा है प्रभु का आत्मा, आज सुबह आपको आमंत्रित कर रहा है आपके भय को, आपकी शंकाओं को दूर करने की अनुमति प्रभु के विश्वास को आप दीजिए। Allow faith, allow faith. विश्वास को यह अनुमति दीजिए कि आपके अंदर, आपके अंदर प्रभु के काम स्क्रीन पर दिखाते रहिए, आपके अंदर प्रभु के काम को, प्रभु के काम को आप होते हुए देखते रहेंगे। छप्पन निकालिए, भजन छप्पन के तीन में क्या लिखा, जिस समय है, जिस समय मुझे डर लगेगा मैं तुझ पर भरोसा करूँगा। परमेश्वर की सहायता से मैं उसकी वचन की प्रशंसा करूँगा। परमेश्वर पर मैंने भरोसा रखा है, मैं नहीं डरूँगा, कोई प्राणी मेरा क्या कर सकता है। मैं चाहता हूँ आप इस आयत को मेरे साथ दोहराइए, छप्पन का तीन और चार। चलिए स्क्रीन पर आपके लिए आ रहा है, जोर से एक दो और तीन। चलिए, जिस समय मुझे हम्म, मैं तुझ पर भरोसा रखूँगा। चार, परमेश्वर की सहायता से मैं उसके वचन की प्रशंसा करूँगा। परमेश्वर पर, बोलिए जोर से, हाँ, मैंने भरोसा रखा है, मैं नहीं डरूँगा, कोई प्राणी मेरा क्या कर सकता है। यह सवाल है, जवाब क्या है आप बोलिए, कोई मेरा प्राणी बिगाड़ नहीं सकता क्योंकि प्रभु मेरे साथ है। विश्वास करने वाले ताली बजा के प्रभु को धन्यवाद दीजिए। आपके अंदर विश्वास बढ़ाइए और बोलिए आज का वचन मेरे लिए है, प्रभु मुझे हिम्मत दे रहा है, प्रभु मुझे आने वाले कल के लिए तैयार कर रहा है। हालेलुया। प्रभु की महिमा में देखकर ही रहूँगी, मैं देखती ही रहूँगी और देखता ही रहूँगा। निर्गमन की पुस्तक तेरहवें अध्याय की चौदहवें अध्याय के अंदर आइए, एक्सोडस 14 वर्सेस 13 एंड 14, खूबसूरत आयतें हैं। मैं चाहता हूं ये सारी आयतें आज आप मार्क करिए आपके बाइबल के अंदर, क्योंकि प्रभु मुझसे और आपसे बात करके हमें विश्वास में मजबूत करना चाहता है। निर्गमन की पुस्तक चौदह अध्याय 14 एंड 13 एंड 14, चौदह और 14, क्षमा करें, यस, तेरह, चौदह और पंद्रह मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं। चलिए, मूसा ने लोगों से कहा, डरो मत, खड़े खड़े वह उद्धार का काम देखो जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा, क्योंकि जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हो उनको फिर कभी ना देखोगे। यहोवा आप ही तुम्हारे लिए लड़ेगा, इसलिए तुम चुपचाप रहो। हालेलुया। परमेश्वर के युद्ध की रणनीति देखिए आप, हैं? तैयार हो जाओ, शस्त्र धारण कर लो, देख लेंगे, ये नहीं है। प्रभु की युद्ध की रीति देखिए, युद्ध की नीति प्रभु की देखिए। वो बोल रहा है चुपचाप खड़े रहो, क्योंकि यहोवा स्वयं तुम्हारे लिए युद्ध करेगा। जहाँ आपको बोलना चाहिए था और आप बोल नहीं सके, जहाँ आपको अपना कागज भेजना था और आप भेज नहीं सके, जहाँ पर आपको लग रहा था कोई मेरी मदद के लिए होता तो कितना अच्छा होता, मेरे प्रियो ये कोई मेरी मदद के लिए होता बोलना छोड़ दीजिए। आपका परमेश्वर आपकी मदद के लिए तैयार खड़ा हुआ है और उसका धन्यवाद करना शुरू करिए। बोलिए प्रभु तेरा धन्यवाद, तू मेरी मदद करने के लिए तैयार है, तू मेरी मदद करने के लिए तैयार है। You are there to help me, you are my eternal help, you are my eternal refuge. तू मेरी मदद करने वाला परमेश्वर है। अपने मुँह से अंगीकार आज सुबह करना शुरू करिए, क्योंकि याद रखिए जब आप विश्वास में आगे बढ़ते हैं परिस्थितियाँ विपरीत होगी, लेकिन विपरीत परिस्थिति के अंदर भी प्रभु आपको आमंत्रित कर रहा है, खड़े रहो, खड़े रहो। ये जो खड़े रहना जो शब्द है ना, एक बार मैं अध्ययन कर रहा था, बहुत खूबसूरत शब्द है। खड़े रहो, कुछ मत करो, बस खड़े रहो। मेरे साथ बोलिए खड़े रहो। अरे जोर से बोलिए, कितनी बड़ी विडंबना है, बैठकर आप बोल रहे खड़े रहो तो भी चलेगा। बोलिए खड़े रहो। इफिसियों की पत्री में भी लिखा है, having done all, having done all, stand. देखो कहां लिखा है, छठे अध्याय के अंदर है, मिल जाए तो आप पढ़ लेना। हैविंग, जब कुछ करने के बाद, हाथ पैर मारने के बाद, सब कुछ करने के बाद, प्रभु की आत्मा आपको बोल रहा है खड़े रहो। सब कुछ करने के बाद ही नहीं, उससे पहले कर लोगे तो फायदा आपका है। आपको यह भरोसा होना चाहिए, मेरे परमेश्वर ने यह केस अपने हाथ में ले लिया है और अब मैं उसकी महिमा को देखूँगा और सब कुछ करने के बाद मैं खड़ा रहूँगा और प्रभु की महिमा को मेरे जीवन के अंदर देखूँगा। किसी को मिला हुआ है? खोला ही नहीं तो कैसे मिला? पादरी साहब आप बोलते जाओ, बस बोलते जाओ, समझ में नहीं आ रहा तो भी चलेगा। हाँ खोलिए पुराने नियम में इफिसियों, हाँ छह का तेरह, thank you, पढ़िए एक जन पढ़िए, छह का तेरह। हाँ इसीलिए परमेश्वर के सारे हथियार बाँध लो। आगे, कि तुम बुरे दिन में सामना कर सको। आगे, और सब कुछ पूरा करके क्या करो? सब कुछ पूरा करके स्थिर रहो। किसी ने बहुत साल पहले मजाक में इस प्रकार बोला, कराटे करने के दो तरीके, दो स्टेप है। एक स्टेप है पहला पोजीशन ले लो, और दूसरा स्टेप है पतली गली से निकल लो। कई विश्वासी लोग ऐसे ही करते हैं। लेकिन आपको प्रभु बुला रहा है, आपको प्रभु आमंत्रित कर रहा है, निडर होकर सिर उठाकर प्रभु की महिमा का इंतजार करने के लिए प्रभु आपको बुला रहा है। आप बीमार हैं, आप मुश्किल में हैं, आप अकेलेपन में हैं, आप कंफ्यूजन में हैं, आप एगनी में हैं, आपके लिए प्रभु आज बोल रहा है विश्वास में खड़े रहो, प्रभु आपके लिए उतर कर आकर अपनी महिमा आपके द्वारा दिखाएगा।